हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में। बात करेंगे Reliance इंडस्ट्रीज के बारे में कि कल क्या हुआ इसमें और आने वाले दिनों में, आने वाले एक वीक में ये कौन-कौन से लेवल पे आपको ट्रेड होता हुआ दिख सकता है। अगर आपके पास पोजीशन है तो उसको होल्ड करे, उसको सेल करे या फिर फ्रेश पोजीशन कौन से लेवल पे बनाए, ये सारे चीज़ और कुछ साइकोलॉजी पॉइंट भी मैं इस आपको वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो के तुरंत बाद ही मैं शूट करने वाला हूँ हमारा सैटरडे वीकली वीडियो, तो वो भी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। एक आध घंटे में वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम देखेंगे तो मूड माहौल थोड़ा बिगड़ा हुआ था कल बाजार के दिन, पूरा का पूरा मार्केट वॉलेटाइल दिख रहा था। सेकंड हाफ में लग रहा था कि शार्प सेलिंग आ रही है, लेकिन फिर से बाउंस बैक आ गया और उस बाउंस बैक में Reliance का भी पार्ट था। कैसे मैं आपको दिखाऊंगा। पहले देखिए, इसने हाई लगाया 2038 का। कल तक तो यही लग रहा था कि अभी ये ऊपर जाने के लिए, रॉकेट बढ़ने के लिए बिल्कुल रेडी है, लेकिन शार्प सेलिंग आई। उसके कुछ पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगा। मैंने आपको बताया था कि आपको 2000 रुपये का एक स्टॉप लॉस कैरी करना है, तो जिन लोगों ने कैरी किया था उनके स्टॉप लॉस हिट हो गए होंगे। और आपको पता हो तो जैसे ही 2000 का लेवल काटा, बहुत शार्प से 25-30 रुपये का डाउनफॉल इसमें देखने को मिला था। तो तभी आपको पता चल गया होगा कि क्यों मैंने 2000 रुपये का आपके लिए स्टॉप लॉस रखा था। वो बात अलग है कि वो फिर से बाउंस बैक आ गया, लेकिन अब एक चीज़ समझ, अगर वो बाउंस बैक नहीं आया और नीचे चला गया होता तो फिर आपके कितने पैसे यहाँ पे डूब गए होते एज पर योर क्वान्टिटी। तो इसीलिए जो भी आपको स्टॉप लॉस सुझाया जाता है उसके पीछे का कुछ साइकोलॉजी पॉइंट होता है, जो मैं आपको एक्सप्लेन भी करता हूँ, अपने आप से नहीं बताता, वहाँ पे बताता हूँ कि क्यों मैंने ये लेवल बताया, उसका हम डिस्कशन भी इस वीडियो में करेंगे। जिन लोगों ने स्टॉप लॉस हिट नहीं करवाया, यानी कि जिन लोगों के दिमाग में स्टॉप लॉस था, उनका दिल नहीं चला स्टॉप लॉस, अ, निकालने के लिए पोजीशन, उनको भी क्या करना है उनके बारे में भी हम बात करेंगे। अगर अभी अगर देखें तकरीबन 2000 रुपये के आसपास ये क्लोज हुआ है। थोड़ा बहुत नेगेटिव लग रहा है, लेकिन मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा अभी कॉशियस होने की आपको ज़रूरत नहीं है। जिनके पास पोजीशन है आराम से होल्ड करने की राय दी जा रही है। आपके लिए स्टॉप लॉसेस क्या होंगे और टारगेट पे आने वाले वीक के लिए टारगेट क्या होंगे, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये बॉक्स में से ये बाहर निकल गया और आज के दिन अगर आप देखें तो कुछ नहीं हुआ, सिर्फ यहाँ पे बॉक्स में रिटेस्ट करने के लिए आया, ऐसा कुछ आपको प्रतीत हो रहा है। ये मैं आपको बड़ी टाइम फ्रेम में भी दिखाऊंगा। अभी यहाँ पे अगर हम देखें तो सिंपल अगर आप चार्ट देखेंगे तो आपको यही लगेगा यहाँ पे डबल टॉप जैसा कुछ बना और यहाँ पे रिटेस्ट करने के लिए फिर से बाउंस बैक हो गया। अगर ये नीचे ही क्लोज हुआ होता तो हम कह सकते थे कि यहाँ पे इसका डाउन ट्रेंड कंटिन्यूएशन चल रहा है, वो सिर्फ डेड कैश बाउंस है जो दो दिन में आया था। लेकिन अभी भी आप देखिए तो वहाँ पे फिर से बाउंस बैक आके 1975 जितना इसने लो लगाया, कितना लगाया जरा देख लेते हैं, 1974 का इसने लो लगाया, फिर वहाँ से फिर से बाउंस बैक लेकर तकरीबन 2000 रुपये के आसपास खड़ा हुआ है। अभी करना क्या है, जिन लोगों ने सौदे काट दिए हैं उनको फ्रेश पोजीशन बनानी है। ओनली आफ्टर यहाँ पे जो 3 बार रेजिस्टेंस फेस किया है उसके बाद ही आपकी फ्रेश पोजीशन यहाँ पे बनेगी, जो बनेगी 2035 के बाद। उसके पहले आपको री एंट्री इस पे लेनी नहीं है। दूसरी बात, जो लोगों को फ्रेश ही बनानी है, जिन लोगों के स्टॉप लॉस नहीं कटे, फ्रेश एंट्री ही बनानी है, उनको भी 2035 के बाद ही फ्रेश एंट्री लेने की राय दी जा रही है। अभी तीसरी बात, जिन लोगों के स्टॉप लॉस नहीं कटे, यानी कि उनके दिमाग में स्टॉप लॉस थे, सिस्टम में नहीं, तो अभी वो लोग क्या करें, जिनको थोड़ा बहुत लॉस यहाँ पे दिख रहा है, थोड़ा ही दिख रहा होगा क्योंकि 2000 के नज़दीक ही क्लोजिंग आई है, इसलिए अगर नीचे होती तो आपको बड़ा लॉस दिख रहा होता।
तो फिर भी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। 1960 का आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस एक रखना है, ठीक है। अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखा, अगर हम लंबी टाइम फ्रेम में देखें तो सिंपल आपको यही लग रहा है कि यहाँ पे एक बॉक्स में था, ऊपर गया, फिर से यहाँ पे रिटेस्ट करने के लिए आया है। और अगर ये फिर से ऊपर जाता है, यानी कि इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर ये ऊपर जाता है 2035 के ऊपर तो यहाँ पे कंफर्मेशन हो जाएगा कि ये रीटेस्ट करने के लिए आया, फिर से ऊपर जाने के लिए रेडी है। क्योंकि अगर इसके ऊपर जाएगा ही नहीं तो फिर से यहाँ पे एक बॉक्स में फंसा रहेगा। इसीलिए आपको बताया गया कि 2035 के बाद ही आप क्या करें, यहाँ पे ख़रीदारी कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो लोगों को सेलिंग के स्टॉप लॉसेस होंगे वो सारे कट जाएंगे। जैसे हमने देखा कि दो हज़ार रुपये के बाद कैसे शार्प सेलिंग आई थी, यहाँ पे देखिए दो सात का लेवल कैसे शार्प सेलिंग आई थी, उसका रीज़न यही था कि यहाँ पे सब लोगों के स्टॉप लॉस होंगे, तो वो एक साथ हिट होकर इतना ज़्यादा तेज़ी से वो नीचे गिरा था और बड़े लोगों में क्वांटिटी अनलोड भी वहाँ पे हुई होगी। तो अभी आपको अगर ये 2035 के ऊपर निकलता है इस वीक में तो आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा 2080 और फिर मार्केट पॉजिटिव रहता है तो यहाँ पे आपको तकरीबन 2180 तक के टारगेट भी शायद इस या आने वाले वीक में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आपकी फ्रेश एंट्री ओनली 2035 के बाद ही होनी चाहिए। तो बाय ओनली एट और अबव 2035 आपका स्टॉप लॉस रहेगा 2000 और यहाँ पे ये तीन टारगेट आपको एक दो वीक में देखने को मिल सकते हैं। अगर इसके ऊपर ये सस्टेन करता है तो अगर आपको सेल करना है तो आज का जो लो है चौहत्तर, उसके नीचे आप सेल कर सकते हैं, आपका स्टॉप लॉस रहेगा 2000। आपके ये लिए आपके टारगेट रहेंगे। अपने रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करके ये आप ट्रेड लीजिएगा, यही आपके लिए सबसे पहली सलाह है। अगर जिन लोगों ने अभी तक सौदा नहीं काटा है, जो लोग अभी आशा में ही थे, सौदा नहीं काटा है, उन लोगों के लिए स्टॉप लॉस यहाँ पे 1960 सुझाया गया है। तो ये उनका स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस है दो हज़ार अस्सी रुपये, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है उसका उन्नीस सौ साठ रुपये, जो हमारे बार आपको बताते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद है, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, हमें सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाइए और नेक्स्ट वीडियो के लिए बिल्कुल रेडी रहिए। आधे घंटे में वो वीडियो भी आपके लिए आ जाएगा। Thank you.